आ, देखो इसमें अभी तक आपने दो क्वेश्चन देख लिया, तीसरा क्वेश्चन आज देखना है। आप सभी के पास एनसीईआरटी बुक होगी, क्लास नाइन्थ वाले बच्चे इस समय जुड़े हुए हैं। अनुपम यादव जी जुड़ चुके हैं, बलबीर सिंह, आराधना राजपूत, अनुराग कुमार और पंकज, ज्योति पांडे, मोहित, गणेश और मीना, रोहित, सौरभ सभी जुड़े हुए हैं। मैं सभी का नाम नहीं ले सकता हूं, माफ़ी चाहता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन पहले पढ़ेंगे, इधर साइड में क्वेश्चन है और इधर साइड में उसके फिगर बने हुए हैं। अब आपको ध्यान देना है और ध्यानपूर्वक देखना है कि क्या करना है इसमें और कैसे करना है। देखो क्वेश्चन कहता है कि एक त्रिभुज एबीसी की दो भुजाएं ए बी और बी सी, एक त्रिभुज की दो भुजाएं ए बी और बी सी, ये त्रिभुज है, इसकी दो भुजा ए बी और ये बी सी। आगे देखो, जैसे जैसे बोलेंगे वैसे पढ़ते जाओ। तो कह रहा तथा माध्यिका ए एम क्रमशः दूसरे त्रिभुज की भुजाओं पी क्यू और क्यू आर तथा माध्यिका पी एन के बराबर हैं। कहने का इनका ये मतलब है कि इस त्रिभुज की जो भुजा ए बी है और ये जो भुजा है बी सी, ठीक है, और ये जो माध्यिका बीच में है मीडियन ए एम, ये दूसरे त्रिभुज यानी कि जो सेकंड वाला ट्रायंगल है ये वाला, इसके संगत भुजा एक प्रकार से अगर बोलें, जैसे देखो इसमें लिखा है ना क्रमशः पी क्यू क्यू आर तथा माध्यिका पी एन के बराबर है, यानी कि जो भुजा ए बी है वो दूसरे त्रिभुज के पी क्यू के बराबर है और जो भुजा इसमें बी सी है वो दूसरे त्रिभुज के ये क्यू आर के बराबर है, तथा फर्स्ट ट्रायंगल की जो माध्यिका यानी मीडियन ए एम है वो दूसरे ट्रायंगल की माध्यिका ये पी एन के क्या है, बराबर है। ये चीजें आपको क्या करी गई हैं, बताई गई हैं, दी गई हैं, ठीक है। चलें आगे। हम्म, अब देखो ध्यान दो, अब क्या करेंगे हम, बहुत ही आसान है, एकदम सिंपल है, एक लाइन दो लाइन का क्वेश्चन है, आप लोग इसको बड़े आराम से कर सकते हो। सबसे पहले आप लोग लिखोगे दिया है, यहाँ पे लिखो हल दिया है। देखो इसमें हमें बहुत चीजें दी गई हैं, ढेर सारी चीजें दी गई हैं भाई, बहुत से बच्चे उसमें बिहाइंड व्यू वाले में भी देख रहे हैं PVRstudy के, चलिए उनसे बात नहीं कर सकते हैं फिलहाल। देखो हमें इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, अगर आप यहाँ पे ध्यान दो तो ए बी पी क्यू के बराबर दिया है, बी सी जो है वो क्यू आर के बराबर दिया है, पी एन जो है वो ए एम के बराबर दिया है। तो हम क्या करेंगे, कैंग्रुएंस सिद्ध कर देंगे आसानी से। देखो हमें दो चीज़ इसमें करना है, एक तो हमें A M O sorry A B M और पी क्यू एन को सर्वांगसम सिद्ध करना है, कैंग्रुएंस करना है, मतलब कैंग्रुएंस करना है। दूसरा हमें फिर इसमें करना है ए बी सी और पी क्यू आर को कैंग्रुएंस करना है, यानी A B M, A B M और पी क्यू एन, यानी ये त्रिभुज और ये त्रिभुज हमें सर्वांगसम करना है फर्स्ट वाले में, दूसरे वाले में हमें ये पूरा त्रिभुज ये और ये कैंग्रुएंस करना है, दो पार्ट में करने हैं। ठीक है, इतना समझ में आ रहा है ना? आवाज उधर साइड तो कमी जा रही होगी। तो चलो ये आपका एनसीईआरटी बुक है, एक्सरसाइज है 7.3। एक्सरसाइज कौन सा है? 7.3, क्वेश्चन नंबर थर्ड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप लोग जल्दी से लिखो फटाफट, जो भी चीजें दी गई हैं उनको जल्दी से लिख लो। ये पेज नंबर अगर कुछ बच्चे लिखना चाहते हैं तो 154 है। कौन सा है? एक सौ चौवन नंबर पेज नंबर पे है। जल्दी से आप लोग चलो फटाफट शुरू कर दो। देखो बच्चा, इसमें बीसी दिया है क्यू आर के बराबर, इसे पहले लिखो, दिया है बीसी इक्वल क्यू आर, है ना? इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? देखो ये साइड बीसी जो है वो क्यू आर के बराबर है। ये ऑलरेडी ये क्वेश्चन बार बार पढ़ो आप। कह रहा कि ए बी बी सी तथा माध्यिका ए एम क्रमशः, मतलब ये तीनों जो भुजाएं दी गई हैं वो सीरियल वाइज क्रमशः दूसरे त्रिभुज के, दूसरे त्रिभुज मतलब कौन सा? अरे ये नीचे वाला जो दिया इसके पी क्यू क्यू आर तथा माध्यिका पी एन के बराबर है। यानी कहने का ये मतलब है इनका सीधा सीधा कि जो भुजा ए बी है वो पी क्यू के बराबर है, ये ए बी जो है वो पी क्यू के बराबर है, जो भुजा बी सी है वो क्यू आर के बराबर है, और माध्यिका जो ए एम है वो बच्चा किसके बराबर है? दूसरे की माध्यिका पी एन के बराबर है। ठीक है, इसमें कि किसी को कोई डाउट नहीं ना? हमने लिख लिया B C equal Q R. ठीक है, आप देखो ध्यान दो, अगर बी सी क्यू आर के बराबर है तो ये बीच वाली जो क्या है माध्यिका है भाई, बीच में जो लाइन आई क्या है वो माध्यिका है ना। अब ध्यान दो को, ध्यान दो, ये क्या मीडियन है? अगर ये मीडियन है तो इसको हाफ हाफ डिवाइड करेगी कि नहीं बोलो भैया? अगर ये रेखा इसकी माध्यिका है तो आधा पार्ट इधर और आधा इधर बराबर बराबर होगा ना, होगा ना बराबर कि नहीं होगा ना? तो तुम क्या कर सकते हो, इसको लिख सकते हो one upon two B C, हाँ आधा कर दो, और ये भी किसके बराबर होगा, one upon two Q R के बराबर होगा। इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, हाँ इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये ठीक है। अब देखो एक बात और, हाँ एक बात और क्या है भैया, अगर ये आधा आधा बांट रही माध्यिका तो इसका जो आधा पार्ट है क्यू एन, ये इसके बी एम के बराबर होगा कि नहीं बराबर होगा? देखो अगर ये लाइन माध्यिका है ए एम, इसमें ये माध्यिका है पी एन, तो ये जो रेखा बी सी है उसको ए एम आधा आधा बांटेगी ना, यानी ये इधर वाला पार्ट इधर वाले के बराबर होगा और इधर वाला पार्ट इधर वाले के बराबर होगा, और जब सब भुजाएं ही आपस में बराबर हैं तो और जब सब भुजाएं ही आपस में बराबर हैं तो ये आधा आधा भाग भी तो बराबर होंगे ना। तो तुम क्या कर सकते हो, लिख सकते हो B M equal Q N. ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें अभी इसका आगे काम लगेगा, इसलिए हम इसको लिख रहे हैं, ठीक है। चलो लिखो भाई, उस पर मत देखना नहीं तो तुम लोग जान जाओगे पीछे का का हो रहा है। लिखो B M equal Q N, इसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना सकते हो। क्या बना सकते हो इसको, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ठीक है। लिख लो इसको समीकरण नंबर एक। रीजन क्या होगा, ये मैंने बराबर क्यों किया, इसका कारण कैसे लिखोगे, कारण लिखो, इसका रीजन लिखो, इसका रीजन लिखो। ये ये बराबर इसलिए हैं क्योंकि ए एम व पी एन इनकी मीडियन है, इनकी क्या है, माध्यिका है। लिखो जल्दी लिखो, फट से लिखो, A M and P N are median of B C and कौन सा भुजा, दूसरा नीचे Q R. A M and P N are median of B C and Q R, ठीक है, इतना हो गया। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना? रूबी गौतम, किरण मौर्य, पंकज, मोहित, शोभित, भाई सबको समझ में आ रहा ना? मैं सभी का कमेंट नहीं पढ़ सकता हूँ इसलिए माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि आप लोग को ढेर सारे कमेंट आते हैं, टाइम बर्बाद होता है, है ना। पवन राज, ब्लू फोन है, अच्छा अच्छा किया आप लोग पीछे से देख लिए। चलो तो ये हो गया। अब चलो इतने में तो अभी कुछ हुआ ही नहीं। अब हम त्रिभुज में चलते हैं, जो हमें सिद्ध करना, प्रूव करना, उसमें चलते हैं, ठीक है। आ, नीचे भी दिख रहा है ना, नीचे दिख रहा है, अभी मैं लिख सकता हूँ नीचे ना, इसमें तो कोई डाउट नहीं ना किसी को। भाई इसमें कौन पढ़ रहा है यार, अगर पढ़ना है तो PVRstudy 3.0 चैनल पे आ जाइए। आप लोग झांक तांक कर रहे हो सब में जाके इधर उधर। त्रिभुज ए बी एम मतलब ये ट्राइंगल ए बी एम और पी क्यू एन, ये ट्राइंगल हमें दोनों को क्या करना है, कॉन्ग्रुएंस करना है, सर्वांगसम करना है। तो हम क्या करेंगे, अब लिखो त्रिभुज ए बी एम और पी क्यू एन से, ए बी एम और त्रिभुज पी क्यू एन से। देखो भैया इसमें बहुत सारी भुजाएं बराबर दी गई हैं, है ना, दी गई है ना। इसमें कौन कौन पढ़ रहे हो भाई, चुपचाप तीन नंबर पे आ जाओ PVRstudy 3.0 पे, क्योंकि यहाँ पे पढ़ाई नहीं हो रही। यहाँ पे तो मैं आपको बैकग्राउंड का सीन दिखा रहा था कि कैसे है, कितना गंदा है यहाँ पे। चलो अभी ये सब व्यवस्था करवानी है, हो जाएगा जल्दी ही, बस दो लाख बच्चे हो जाएं PVRstudy के, जल्दी ही हो जाएगा। ये लिख लो बराबर है, क्यों बराबर है भाई? अरे यार इसको तो मैं पहले ही बराबर करवा चुका हूँ, ये देखो ऊपर, ये बराबर कहाँ करवाया था, ओ ये बताया था क्यों बराबर है ना। कोष्टक में लिखो बाई इक्वेशन फर्स्ट, समीकरण एक से, कोष्टक में लिख लो आपको इसको, ये बराबर क्यों है, समीकरण एक से, ठीक है। आदर्श जोशी आ रहा समझ में ना, आदर्श जोशी मिस्टर थोड़ा सा बैक कर लो बाबू, हाँ वीडियो को थोड़ा सा बैक कर लो, आपको क्लियर हो जाएगा। पिंकी सिंह ठाकुर, आपका इंटरनेट नहीं चलता, कल भी नहीं चल रहा था, आप परेशान मत होइए, अपना इंटरनेट थोड़ा सही कर लीजिए, बिल्कुल मस्त चलेगा, ठीक है। इंटरनेट आपका नहीं चल रहा है, आप क्वालिटी चेंज करिए। अब मैं मिटाऊंगा, अब मैं मिटाऊंगा चूंकि इसके आगे जो है वो नीचे नहीं दिखेगा ना, ठीक है, इतना हो गया। हाँ तो मैं मिटाऊंगा, लेकिन फिर मुझे ये सब चीज़ें फिर से ऊपर लिखनी पड़ेंगी क्योंकि आपको कंग्रुएंस करने के लिए एक साथ दिखाना पड़ेगा ना। विकास पाल, पवन राज भाई पूरा क्लास देखो ईमानदारी से। चलो ये चीज़ें अगर आपने नहीं लिखा था तो वीडियो बैक करके लिख लो, जो मैं इरेज कर रहा हूँ इसको वो आप वीडियो बैक करके लिखो, ठीक है। ये चीज़ें मैं मिटा दूंगा, जो मैंने लिखा है ऊपर से फिर से लिखूंगा। अगर आपने लिख लिया तो अच्छी बात है, हाँ नहीं लिखा है तो कोई बात नहीं। चलो एक नया टॉपिक इसमें से जो है उसके आगे हम लोग ऊपर से करेंगे, ठीक है। ज्योति जी देखिए आपका इंटरनेट धीमा चल रहा है, जिनको भी क्लीन नहीं दिख रहा उनका इंटरनेट स्लो है, अपना इंटरनेट ठीक कर लें, एकदम क्लीन आ रहा है, सब कुछ ठीक है। अब चलो आ, किसी का क्वेश्चन है, क्वेश्चन की जगह इरेज कर दें। आ, नहीं क्वेश्चन लिखा रहने दो, जगह है, काफ़ी जगह है। चलो आगे, अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। A B M and P Q N, लिखो त्रिभुज ए बी एम और त्रिभुज पी क्यू एन से। देखो भाई अभी अभी हमने फाइंड किया था B M equal Q N ना, लिखो B M equal Q N, ये बराबर क्यों है, इक्वेशन नंबर फाइव से ना, समीकरण नंबर एक से लिख दो, समीकरण एक से। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे by equation first, English medium वाले बच्चे लिखेंगे बाई इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। अब देखो आगे समझो, ये इसके बराबर हो गया। चूंकि हमें पता है कि हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि इसकी जो भी भुजाएं हैं ए बी वो दूसरे के पी क्यू के बराबर है, बी सी दूसरे त्रिभुज के क्यू आर के बराबर है, इसकी माध्यिका ए एम दूसरे त्रिभुज के पी एन के बराबर है। तो जब ये आपस में बराबर दी ही गई है पहले से, तो इसमें तो कुछ ज़्यादा करना ही नहीं है, है ना। चलो लिख दो, लिखो ए बी बराबर पी क्यू, रीजन क्या है दिया है, रीजन लिख दो, दिया है और भी दिया इसमें, सब तो दिया यार। अरे भाई हम ये त्रिभुज सर्वांगसम कर रहे हैं, ये जहां हाथ रख रहे हैं ये, ये ए एम भी तो पी एन के बराबर दिया है। लिखो A M equal P N, reason लिखो दिया है। जब भैया एम ए सब दिया ही है तो कंग्रुएंस के लिए हमें तीन चीज़ें ही तो बराबर चाहिए, है ना। तो तुम क्या करोगे, लिखो त्रिभुज A B M congruence to त्रिभुज पी क्यू एन, हो गया सर्वांगसम। क्यों, रीजन लिखो by S S S rule, मतलब भुजा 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 सर्वांगसमता नियम से ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, क्योंकि तीन भुजाएं आपस में बराबर हो गई, हो गए सर्वांगसम। जो बच्चे सीपीसीटी रूल नहीं देखे हैं वो बच्चे उसे जरूर देख लें। हाँ देखो डिस्क्रिप्शन में हो सकता है लिंक मिल जाए, नहीं तो आप क्लास के बाद में संपर्क करना, कमेंट करना, आपको मिल जाएगा। बिना सीपीसीटी रूल के आप समझ नहीं पाओगे। सीपीसीटी रूल में आपको ये बेसिक कॉन्सेप्ट सिखाया गया है कि कैसे आ, कोई कोण भुजा जो है वो आ, किसी दो सर्वांगसम त्रिभुज के आपस में बराबर होते हैं, इक्वल होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं, है ना। आप लोग समझ गए ना। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। इतनी सारी चीज़ें हो गई क्लियर। अब देखो ये पहला हो गया, इसमें दो करना था, पहला हो गया। चलो हो गया पहला। अब हम एक काम कर सकते हैं, देखो हमने क्या किया, A B M and P Q N, इसको कंग्रुएंस सिद्ध कर दिया ना, इसको सर्वांगसम हमने सिद्ध कर दिया। अब तुम एक काम कर सकते हो, क्या कर सकते हो, एक काम ये कर सकते हो कि इनके माध्यम से तुम कोई कोण बराबर कर सकते हो अगले वाले के लिए। क्या है, अगले में ए बी सी को पी क्यू आर के बराबर सर्वांगसम करना है। तो भैया अगर ये दोनों त्रिभुज हमारे सर्वांगसम है तो कोण जो ये बी है वो कोण क्यू के बराबर होगा। काहे को बराबर होगा, सीपीसीटी रूल से ना, सीपीसीटी रूल से बराबर होगा ना। क्यों, सीपीसीटी रूल क्या होता है कि किन्हीं दो संगत, किन्हीं दो संगत त्रिभुजों में, ओ सॉरी, किन्हीं दो सर्वांगसम त्रिभुज में उनके संगत कोण बराबर होते हैं, किन्हीं दो सर्वांगसम त्रिभुज में उनकी संगत भुजाएं भी बराबर होती हैं। ये सब आप लोग सीपीसीटी नियम में पढ़े हो। सीपीसीटी मतलब होता है करस्पॉन्डिंग, मतलब उसका फुल फॉर्म तो मैंने आपको हिंदी में बताया था, यानी जो संगत कोण और संगत भुजा के बारे में कंप्लीट अध्ययन है वो सीपीसीटी में करते हैं, ठीक है। चलो आगे चलें। हाँ इंग्लिश में बोलें, अच्छा भैया चलो इंग्लिश में भी बोलेंगे। अब इसको मिटा दें, ओके इसको मिटाओ भाई, जल्दी से मिटा के आगे बढ़ो। इसका फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट पे अब हम लोग चलते हैं। सेकंड पार्ट आप ध्यान से देखो, फर्स्ट पार्ट हो गया, सेकंड पार्ट पे चलो आगे जल्दी से। हाँ चलो सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में क्या करना है, ए बी सी को पी क्यू आर के कंग्रुएंस करना है, यानी ये पूरा का पूरा ट्रायंगल ए बी सी और ये पी क्यू आर, ये पूरा क्या करना है, सर्वांगसम सिद्ध करना है, ठीक है। अब ध्यान दो कैसे, मतलब समझो, अच्छे से समझो, ठीक है। हाँ केयरफुल, सेकंड पार्ट देखो, अब यहाँ पे लिख दो सेकंड पार्ट, लिखो। अभी अभी हमने क्या किया है, दो त्रिभुज को कंग्रुएंस सिद्ध किया है का बच्चा, समझ रहे हो ना आप लोग। आ, देखो पढ़ने से ज़्यादा तो ये बिहाइंड बी वाले में देख रहे हैं, बैकग्राउंड देख रहे हो आप लोग। अरे यार यहाँ बहुत जंगल टाइप का है जहाँ ये बैकग्राउंड देख रहे हो, यहाँ कोई रहता नहीं, सिर्फ पढ़ाते हैं बस हम। जैसे भूतों का अड्डा दिख रहा है ना, ये पीछे से कैसे लग रहा है। अभी यहाँ से कुल मेंटेनेंस होगा, अब जब दो लाख बच्चे हो जाएंगे तो, जब तक दो लाख नहीं होते तब तक कुछ नहीं होगा। चलो यहाँ पे लिखो, चूंकि triangle A B M, A B M, A B M, M M M for man ना, मंकी भी होता है। चूंकि ट्रायंगल ए बी एम ये सर्वांगसम है किसके, पी क्यू एन के। ये दोनों क्या है, त्रिभुज सर्वांगसम है, मैंने पहले से कर लिया है। अब तुम क्या लिखोगे, लिखो अतः कोण, ये वाला कोण बी, इसे लिखोगे ए बी एम, ठीक है। ए बी एम जो है बच्चा वो बराबर होगा किसके, किसके बराबर होगा, तुम लोग इसमें मत देखो भाई, चलो तीन नंबर पे देखो, पढ़ाई करो अगर पढ़ना है तो। ये दूसरे वाले के बराबर होगा पी क्यू एन के, ठीक है, किसके बराबर होगा, पी क्यू एन के। चलो जल्दी करो, फटाफट करो। ए बी ये एम, मतलब कहने का ये, ये कोण बी वाला जो है वो कोण क्यू के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों त्रिभुज जो है वो क्या है, वो क्या है, ये दोनों त्रिभुज अगर सर्वांगसम है तो ये कोण संगत कोण भी बराबर होंगे। तो इनको लिखो एंगल पी क्यू एन, है ना, यही तो। और इसमें एक ही कोण बराबर नहीं है, अगर कोई दो त्रिभुज सर्वांगसम है तो उनके संगत कोण जितने भी हैं सभी बराबर होते हैं, संगत भुजाएं भी बराबर होती हैं। तो इसमें ए बी एंड सी, मतलब समझ रहे हो बच्चा, एक तो ए बी एम ये कोण और एक ए बी सी, मतलब ये पूरे के लिए, एक तो अभी सिर्फ हाफ के लिए था, ये बराबर है पी क्यू आर के, किसके, पी क्यू आर के, ठीक है। अब देखो पी क्यू आर, तो तुम इसको एक बार और भी लिख सकते हो, A B C equal angle P Q R, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना लो, चूंकि हम इसी को यूज करेंगे, बाकी और कोई मतलब नहीं है। इतना हो गया, जल्दी करो, फट से लिख लो। और हाँ, कैमरे के सामने से हटने के बाद हम कहाँ जाते हैं, इसको PVRstudy 4.0 चैनल पे आके देख लो। PVRstudy 4.0 चैनल पे आके देख लो कि हम कैमरे के सामने से हटते हैं तो कहाँ जाते हैं। जो तुम लोग कहते हो भाग गए, कहाँ भाग गए भाई, कहाँ छुप गए, ये कैमरा आगे है, मैं पीछे आ गया। पीछे आने पर ऐसा होता है, पीछे इसलिए आता हूँ कि बोर्ड आपको क्लियर दिखाई पड़े, हम सामने छेक के खड़े रहते हैं तो दिक्कत होती है, इसलिए मैं पीछे थोड़ा घूम लेता हूँ, ऐसे टहल लेता हूँ, मतलब इवनिंग वॉक कर लेता हूँ और फिर सामने चला जाता हूँ, फिर दिखने लगता हूँ, यही है। हाँ चलो, हाँ तो ये क्या हुआ, ये बराबर हो गया। अब तुम क्या कर सकते हो इसमें, देखो क्या क्या बराबर हो सकता है। अरे यार सिंपल सी बात है, ये भुजाएं भी बराबर हैं, बस सीधी सी बात है, दो ही चीज तो इसमें बराबर करना है। चलो लिखो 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 लिखो। अब त्रिभुज ए बी सी और कौन कौन, ए बी सी पूरा पूरा पी क्यू आर से तथा त्रिभुज पी क्यू आर से तथा त्रिभुज पी क्यू आर से लिखो। ए बी बराबर है पी क्यू के दिया है, लिखो ए बी बराबर पी क्यू, रीजन है दिया है, हाँ दिया ना भाई, ये दिया है। और क्या करोगे तुम, जल्दी से आगे लिखो फट से। इसमें बी सी भी क्यू आर के बराबर दिया है, रीजन लिख दो ब्रैकेट में दिया है। और हाँ बी सी तो दिया ही है, इसमें हमने एक ठीक कोण भी बराबर ये निकाला था अभी ना, पहले इसको लिख लो, angle A B C equal angle P Q R, reason लिख लो। ये समीकरण मैंने कौन सा बनाया था भाई, दूसरा बनाया था पहला, एक ठीक पीछे बना था ना, यही क्वेश्चन नंबर सेकंड मान लो, समीकरण दो, यहाँ पे लिख लो समीकरण दो से, ठीक है। ये काहे बराबर है समीकरण दो से, और समीकरण दो में क्यों बराबर आया था मैंने बताया था, मैंने समझाया था ना, है ना, बताया था ना। तो भाई यहाँ पे तुम लोग काहे को आके देख रहे हो यार, चलो ठीक है, ओके गुड, आगे बढ़े। चलिए अब ध्यान दीजिए, देखिए बैकग्राउंड व्यू भी इसमें से आ रहा है, आप इसलिए इसके सामने मत आइएगा। हाँ चलिए, हाँ अभी दिखाएंगे। देखिए एक मिस्टर आ गए जो बहुत कमेंट करते हैं, ये भी यहाँ बैठे हैं, अभी इनका टकला दिखाते हैं ऊपर से, रुक जाओ थोड़ी देर, आप लोग पहले पढ़ लो तब। चलो ये बराबर हो गया। अब देखो बच्चा बी सी भी बराबर है क्यू आर के, क्यों बराबर है, क्योंकि ये दिया है, कहाँ गया ये बी सी, ये क्यू आर के बराबर है, तो तुम लिख लो बी सी बराबर क्यू आर, कोष्टक में लिख लो दिया है, सब मिल गया, बचा क्या है, एक भुजा बराबर हो गई, एक कोण बराबर हो गया, एक भुजा बराबर हो गई। अब तुम लिख सकते हो triangle A B C congruent to triangle P Q R. क्यों हो गया? रीजन लिखो कोष्ठक में बाई एस ए एस, मतलब भुजा कोण भुजा सर्वांग समता नियम से ये हो गया कॉन्ग्रुएंस। इस तरह से आपका ये पूरा हो गया, खत्म हो गया, है ना। कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, निसंकोच कमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो बच्चों इसके सामने से मैं जो हटा हूँ इधर साइड में आया हूँ, आप लोगों को कैसे दिख रहा है? आप समझ गए ना कैमरे के सामने से हट के कहाँ जाते हैं? तुम लोग पूछते थे आप काहे गायब हो जाते हो, गायब हो जाते हैं तो क्या हम यहाँ पे आ, कहीं आराम नहीं करने लगते हैं, पीछे ही घूमते रहते हैं और फिर उधर साइड को जाते हैं। हाँ समझ गए ना? चलें तो फिर आज की क्लास जो है ख़त्म करते हैं। देखिए बिहाइंड व्यू में आप लोग देख लीजिए, ये आशीष मिस्टर हैं।
हाँ दोस्तों।
<laughs> तो आप लोगों को इसीलिए तो ये बिहाइंड व्यू दिखा रहे हैं ना कि इसमें क्या क्या दिखता है, यहाँ पे क्या क्या होता है। चलिए पारदर्शिता बनी रहनी चाहिए ना, हमारी सरकार भी कहती है भाई चुपके से कुछ मत करो। तो बंद करें फिर आज के लिए इतना ही। आप सभी को कोटि कोटि दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताना, जो बच्चे बिहाइंड व्यू देखना चाहते हैं PVRstudy 4.0 चैनल सर्च करें और जाके तुरंत सब्सक्राइब करें। PVRstudy लिखना तो स्पेस मत देना बीच में, जिससे तुरंत मिल जाए। हाँ ट्रायंगल वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आता भैया, देखो ट्रायंगल का क्वेश्चन समझ में आएगा बाबू, लेकिन दिक्कत क्या है ना मोहम्मद अंसारी जी कि आप शुरू से देखे नहीं हो। जिन बच्चों को एकांतर कोण, अधिक कोण, न्यून कोण, मतलब ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट हैं, संगत भुजा क्या होती, संगत कोण क्या होता है, आसन्न कोण क्या होता है, रैखिक युग्म क्या होता है, ये सारे लफड़े जिनको नहीं आते उनको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए क्या करोगे, आप लोग को पहले बेसिक वाला आना चाहिए। देखो वहाँ पे ज़्यादा संख्या बढ़ गई बिहाइंड व्यू वालों में। चलो ठीक है फिर, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। ये क्लास हर रोज़ होती है शाम को कितना बजे से? सात बजे से होती है। देखो मैं ऐसे बंद करता हूँ, देख रहे हो ना तुम लोग, अब ये लाइव में बंद कर दे रहा हूँ।